नमस्का दोस्तो, लाइफ है टीचिंग एक और फ्रेश वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो, RSCAT का जो नेक्स्ट एक्जाम है, उसकी डेट 24 फरपरी बताई जा रही है तो चलिए हम देखते हैं कि इस बात के अंदर कितनी सचाई है इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है तो चलिए शुरू करते हैं RSCAT की वीडियो तो दोस्तो, सबसे पहले तुम आपको लिख के चलता हूँ VMOU की ओफिशल वेबसाइट पे यहाँ पे मैंने vmou.ac.in टाइप किया है URL बार के अंदर और देखे इनका होमपेज यहाँ पे शो हो चुका है मैं यहाँ पे थोड़ा साथ इस स्क्रोल बार को डाउन करता हूँ तो यहाँ पे देखे दुस्तो, यहाँ पे यह इनका नोटिफिकेशन एरिया है जहाँ पे vmou अपने नोटिफिकेशन देता है तो first और second यहाँ पे तो bade के जो अपना नोटिफिकेशन दिया हुआ है थर्ड में दिखो दुस्तो, rsct के बारे में बताया हुआ है तो इससे पढ़ते हैं rct exam scheduled on 17.2.19 had been postponed new date will be announced soon यह नहीं यह बताया है कि इनों ने 17.2.19 की rct पेक्षा रद की है और दुस्तो जो नई date है उसे ही जल्दी announce करेंगे तो चलिए दुस्तो इसके उपर ना मैं क्लिक करता हूँ वेसे आप सभी को पता होगा कि जो hyperlink या फिर link होता है उस पे mouse pointer जैसे ही जाता है तो वह है दुस्तो hand record का हो जाता है देखे यहां पे hand record का हो रहा है ना और यहां पे भी हो रहा है यहां पे भी हो रहा है पर यहां पे नहीं हो रहा है यह भी दुस्तो rct की ही news है इसे हम पढ़ेंगे अभी पढ़ेंगे पहले इस पे हम क्लिक करते है तो इस पर क्लिक करते हैं, और देखते हैं, ओपन होता है या नहीं होता है, वैसे ओपन हो जाएगा ये, थोड़ा सा टाइम लेगा, क्योंकि इंटरनेट की स्पीड स्लो है, तो देखें दोस्तों, यहां पर निया पेज ओपन हो चुका है, अब इस लिंक पे मैं क्लिक करता हूँ, यहां पे PDF है, इसे हम पढ़ते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या मिलता है हमें, यहां पे PDF फाइल ओपन हो चुकी है, वर्दमान महावीर खुला विस्विद्याले कोटा, दिनाक 14 फरबरी 2019, प्रैस, विग्यपती, राजिस्तान रा वाली RSCAT प्रिक्षा को स्तगित किया जता है, प्रिक्षा की आगामी तीथी की सूजना बाद में दी जाएगी, तो यहां पे दोस्तों इन्होंने केवल इतना ही बोला है कि हमने RSCAT की प्रिक्षा रद कर दी है, और नई डेट हम आपको बाद में बताएंगी, चलिए हम ब 2019 has been postponed, यानकि इन्होंने फिर बही बाद रिपीट की है, कि हमने RSCAT प्रिक्षा रद कर दी है, अब दोस्तों इसके आगे की जो लाइन है ना, उसके अंदर सारी सचाई है, यह जो लाइन है इसके अंदर सारी सचाई है, चलिए से पढ़ लेती है, तो इसका मतलब यह नहीं सकती हो, कि इन्होंने यहाँ पे साफ साफ लिखा है, कि जो 24.2.19 है, वह एक ऐस ताई डेट है, पर इन्होंने कंफ्रम नहीं किया है, कि हम इसी डेट को एक्जाम करवाएंगे, अब देखो दोस्तों इस पे हमने क्लिक किया था, तो आगे इनका इनकी एक और नोट आया थ बट इस पे क्लिक करते जाओ, यहाँ पे इनका कोई विध्यापती है, वो एड नहीं किया गया है, तो इसका मतलब यह है, कि इन्होंने अब भी तक भी साफ कलियर नहीं किया है, कि आरसेटी एक्जाम हम 24 को ही करवाएंगे, चलि यह एक्जाम जो रुका था, यह क्यो रु पढ़ते हैं, गुजर आंदोलन की ताजा खवर, चलि इसे पढ़ते हैं, इसमें क्या कुछ लिका हुआ है, तो यह इनका आचुका है पेज, यहाँ पर नोट नाव करता हूँ, एंडी टीवी इंडिया, बहुत बड़ी एक्साइट है निउस की, थोड़ा सा स्क्रोल को ड पंगरा फर्वरी को समाप्त कर दिया, यहीं पर दोस्तो हमारी बाता वो कलियर हो जाती है, कि जो गुजरों का आंदोलन था, वह दोस्तो पंगरा फर्वरी को समाप्त हो चुका है, तो दोस्तो यह तो निपट चुका है, यानि कि गुजर आंदोलन तो बंद हो चुका है, पर दोस्तो RSAT यहां पर देरी क्यों कर रहा है यह यहां पर इसका जो as थाई डेट क्यों यह कर रहा है इसको एनकी इसको fix क्यों नहीं कर रहा यह बता क्यों नहीं रहा कि हम exam इसी डेट को करवाएंगे या फिर नहीं करवाएंगे यह है दोस्तो RSAT के एक बहुती बड़ी गलती है या फिर VMOU की या फिर RKSR की बाकि दोस्तो आपकी क्या राए है इनको जल्दी से अपडेट करना चाहिए या फिर स्टुडेंट को लटकाना चाहिए आप बताए नीचे कोमेंट बाक्स के अंदर और हाँ दोस्तो आपको बता दूँ RSAT के आगे बहुत अच्छे अच्छी वीडियो आने वाली है लाइफ पर टीचिंग यूट्व चानल पर तबते के लिए गुडबाई टेक क्यार